हेलो एवरीवन, यहाँ मैं अपने एक फ्रेंड की कॉपी लेके आई हूँ आज, SSC JE Mains की। अ, इन्होंने मेंस दिया था और इन्होंने अपनी आरटीआई से कॉपी मंगवाई थी। सो मैं आपको इनकी कॉपी दिखाना चाहती हूँ। अ, इनके मार्क्स हैं 216, इनके मार्क्स 216 हैं, two hundred sixteen. So let's start. First question BMC से था, फर्स्ट क्लास ब्रेक का, तो उन्होंने एक्सप्लेन कर दिया था और इसमें इनको टेन मार्क्स मिले हुए हैं, fifteen out of ten. Then next question is again from BMC. So question था दस मार्क्स का और इन्होंने एक्सप्लेन कर दिया था प्रॉपरली, इनको इसमें एट मार्क्स मिले हुए हैं। So moving forward to the next question. Next question is from the surveying, ये चेन सर्वे का क्वेश्चन था। uh, इसमें इन्होंने आंसर तो सही निकाला हुआ है, uh, लेकिन फॉर्मूला मेंशन करना थोड़ा मस्त रहता है। अगर ये फॉर्मूला मेंशन कर देते uh, तो इसमें इनको फिफ्टीन आउट ऑफ फिफ्टीन मिल जाते, बट फॉर्मूला मेंशन ना करने की वजह से इन्हें इसमें मार्क्स कम मिले हुए हैं, फाइव मार्क्स मिले हुए हैं। Then moving forward to the next question. Next question is from surveying. ये बियरिंग इसमें गिवन थी और इंटीरियर एंगल्स निकाले थे, तो इनकी कैलकुलेशन सही है। uh, इनका एक, uh, इनके पाँच मार्क्स कम हुए हैं, इनका एक यहाँ पे वैल्यू गलत थी तो उसकी वजह से इनके पाँच मार्क्स यहाँ पे कट हुए हैं और क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स का था। Then moving forward to the next question. Next question is from engineering economics, जो सीपीएम पार्ट में हम लास्ट में डिस्कस करते हैं, uh, उससे है। इसमें सिंकिंग फंड का क्वेश्चन था, उसको एक्सप्लेन करना था, तो इन्होंने एक्सप्लेन कर दिया है, लेकिन इसमें उनको फाइव मार्क्स मिले हुए out of ten. Then moving forward to the next question. Next question is again from engineering economics. Straight line method से वैल्यू निकालनी थी, इसमें वैल्यू कैलकुलेट करनी थी स्ट्रेट लाइन मेथड से। सो uh, इसमें इन्होंने uh, uh, नहीं किया है, इन्होंने डेप्रिसिएशन निकाला है, then बाद में उसकी बुक वैल्यू कैलकुलेट नहीं की आफ्टर फाइव ईयर्स। सो इनको इसमें थ्री मार्क्स मिले हुए हैं आउट ऑफ टेन। इसमें इन्होंने पूरा सॉल्व नहीं किया हुआ है। और then moving forward to the next question. Next question is from soil mechanics. इसमें रिलेटिव डेंसिटी का क्वेश्चन था, रिलेटिव डेंसिटी कैलकुलेट करनी थी और इसमें इन्होंने एकदम करेक्ट कैलकुलेशन किया और न्यूमेरिकल में करेक्ट कैलकुलेशन में मार्क्स वैसे भी अच्छे मिले हुए हैं, तो इन्होंने एज it is solve कर दिया जो जो था और आंसर भी इनका एकदम एग्जैक्ट है। ये क्वेश्चन था ट्वेंटी मार्क्स का, सो इसमें इनको twenty out of twenty marks मिले हुए हैं। और then moving forward to the next question. Next question from the soil mechanics. इसमें प्लेट लोड टेस्ट को एक्सप्लेन करना था और आप देख सकते हैं इन्होंने एक्सप्लेन किया हुआ है, काफ़ी अच्छे से कर्व बनाया हुआ है और, अ, then फॉर्मूले मेंशन किए हुए हैं। ये क्वेश्चन था ट्वेंटी मार्क्स का, इसमें इनको, अ, मिले हैं ten marks. Okay, moving forward to the next question. Next question है हमारा, इन्होंने हाँ इसमें, अ, थर्ड क्वेश्चन छोड़ा हुआ है, एक क्वेश्चन हमें छोड़ना होता है तो इन्होंने थर्ड क्वेश्चन छोड़ा हुआ है। हम चलते हैं, अ, आगे फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। अ, थर्ड इन्होंने, अ, छोड़ दिया है, एक क्वेश्चन छोड़ना होता है जैसे कि। और फोर्थ क्वेश्चन है ये हमारा हाईवे से है, ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस निकालना था। अ, सो इन्होंने कैलकुलेट कर दिया ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस और आप देख सकते हैं इनकी कैलकुलेशन, अ, सही है और, अ, इनका आंसर भी करेक्ट है। सो इसमें इनको फिफ्टीन, अ, का क्वेश्चन था, इनको ट्वेल्व मार्क्स मिले हुए हैं। और then चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला question is, next question is, uh, from the, uh, railway engineering. Railway, uh, sleepers को एक्सप्लेन करना था और उनके एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज। तो आप देख सकते हैं इन्होंने रेलवे स्लीपर्स को एक्सप्लेन किया हुआ है। और उसके बाद, अ, कंक्रीट स्लीपर इन्होंने लिया हुआ है, उसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज को एक्सप्लेन किया हुआ है। ये क्वेश्चन था फिफ्टीन मार्क्स का, तो इनको इसमें, अ, ग्यारह मार्क्स, इलेवन मार्क्स मिले हुए हैं। Then, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग से। इसमें सेडिमेंटेशन टैंक की डिज़ाइन करनी थी और, अ, इसमें इन्होंने, अ, डिज़ाइन, इसमें इनको मिले हैं, अ, सॉरी, इसमें इनको मिले हैं फाइव मार्क्स। और एक क्वेश्चन था फिफ्टीन मार्क्स का, अ, इसमें इनकी कुछ मिस्टेक हो गई है या शायद ये डायग्राम बना देते, डायग्राम, अ, तो, अ, ठीक है, लेकिन यहाँ शायद इनकी कुछ मिस्टेक हो गई है, अ, तो इसमें इनको, अ, फाइव मार्क्स मिले हुए हैं। डायग्राम से मैं एक क्वेश्चन और दिखाना चाहूँगी। यस, यहाँ पे ये जो, अ, इंटीरियर एंगल्स कैलकुलेट करना था, अ, इसमें इनको, अ, फिफ्टीन मार्क्स मिले हुए हैं। अ, सो, अ, इनकी एक वैल्यू गलत है, बट ये अगर शायद डायग्राम बनाते तो, अ, उससे भी, अ, दो तीन नंबर एक्स्ट्रा मिल सकते थे, बट जैसा कि इनके मार्क्स ऑलरेडी काफ़ी अच्छे हैं। और, अ, चलते हैं हम आगे। Moving forward to the next question. Next question था हमारा, अ, एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग से again. In this question we have to explain the disinfection and, uh, uh, write short notes on, uh, disinfection by UV rays. Uh, so, uh, question हमारे फिफ्टीन मार्क्स का था और इन्होंने एक्सप्लेन किया हुआ है, इसमें इनको टेन मार्क्स मिले हुए हैं। और, uh, हाँ I think fine है टेन मार्क्स इन्होंने एक्सप्लेन uh, किया हुआ है जितना। Then moving forward to the next question next question is from S F D B M D S F D B M D में थर्टी मार्क्स का ये क्वेश्चन था और uh, आप देख सकते हैं इन्होंने एग्जैक्ट uh, इनका एस एफ डी भी सही है और बी एम डी भी सही है। इन्होंने ऐसी कोई मिस्टेक नहीं की हुई है इस क्वेश्चन में। इनका क्वेश्चन करेक्ट है और इन्हें फुल मार्क्स यहाँ पे फाइव मार्क्स इनके कटे हुए हैं। वैसे इनको ट्वेंटी फाइव मार्क्स मिले हुए हैं इस क्वेश्चन में। Then moving forward to the next question next question is from R C C ये फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन था। डब्ल्यू एस एम से डिज़ाइन करना था सिंगली रीइंफोर्समेंट बीम की। सो, आप देख सकते हैं इन्होंने करेक्ट सोल्यूशन किया हुआ है। फर्स्ट इन्होंने depth of neutral axis calculate की है। Then उसको चेक किया हुआ है कि अंडर रीइंफोर्समेंट है। एक्चुअली इन्होंने यहाँ चेक नहीं किया है बट ये अंडर रीइंफोर्समेंट है। uh, इनका क्वेश्चन एकदम करेक्ट है। और then इन्होंने स्ट्रेस डायग्राम बना के और उसमें जो कंक्रीट में बेंडिंग कॉम्प्रेशन में स्ट्रेस थी वो कैलकुलेट कर दिया। सो इसमें इन्हें फिफ्टीन मार्क्स मिले हुए हैं out of fifteen okay moving forward the next question next question is from R C C again या इस क्वेश्चन में आ, क्या था? अल्टीमेट लोड कैरिंग कैपेसिटी निकालनी थी कॉलम की। तो ये क्वेश्चन उन्होंने करेक्ट किया हुआ है। और आप देख सकते हैं जैसा कि इनके सारे स्टेप सही हैं और, और लोड कैरिंग कैपेसिटी निकालनी थी जो उन्होंने निकाली और then उसको अल्टीमेट लोड के लिए कैलकुलेट कर दिया। ये क्वेश्चन इनका करेक्ट है। इसमें इन्हें फुल मार्क्स मिले हुए हैं। और then moving forward to the next question next question is from B M C इसमें वर्केबिलिटी को एक्सप्लेन करना है। तो इन्होंने वर्केबिलिटी को एक्सप्लेन किया हुआ है। Then factors affecting workability जो कि क्वेश्चन में पूछा गया था, ये उन्होंने सारे फैक्टर्स काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किए हुए हैं। इसमें इनको सेवनटीन मार्क्स मिले हुए हैं out of thirty then moving forward to the next question next question is from steel ये क्वेश्चन थर्टी मार्क्स का था और इसमें हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना था section modulus then maximum bending moment calculate करना था। तो आप देख सकते हैं इन्होंने एकदम सही कैलकुलेशन की हुई है। और सो इस क्वेश्चन में इनको thirty out of thirty marks मिले हुए हैं। सो, अब मैं थोड़ा डिस्कस करना चाहूँगी इस कॉपी के बारे में। पहले तो मैंने आपको ये कॉपी दिखा दी कि इसमें इनके आप देख सकते हैं न्यूमेरिकल पोर्शन मोस्टली सही है। मोस्टली इन्होंने न्यूमेरिकल पोर्शन सही किया हुआ है। सो इससे इनके मार्क्स काफ़ी अच्छे आए हुए हैं क्योंकि न्यूमेरिकल में मोस्टली आपको मार्क्स पूरे मिल जाते हैं और इन्होंने न्यूमेरिकल पोर्शन बहुत अच्छे से किया हुआ है।
ऑलमोस्ट इनके क्वेश्चंस सही हैं न्यूमेरिकल के और इन्हें फुल मार्क्स मिले भी हैं उसमें। सो, आप देख सकते हैं इनके मार्क्स हैं टोटल 216। और रिसेंटली अभी SSC JE Mains का, जो एसएससी का जो फाइनल रिजल्ट आया हुआ है, सो इसमें इनको central water commission department allot हुआ है। और सो आपने इनकी कॉपी देख ली होगी और आप जो भी इससे सीख सकते हैं आप देख लीजिए। सो, कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें वीडियो के रिगार्डिंग। आपको कोई भी आ, कुछ भी आपको पूछना हो आप वीडियो के नीचे पूछ सकते हैं। So we will wait for your feedback, it matters a lot for us. Thank you, thank you so much, thank you so much for the for watching this video and comment down regarding this copy. Okay, thank you.